हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Tiwari Academy में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जान लेंगे क्लास सेवन के साइंस का थर्ड चैप्टर रेशों से वस्त्र तक के बारे में, और साथ ही जान लेंगे इस चैप्टर से जुड़े क्वेश्चंस और आंसर्स के बारे में। तो चलिए आज का ये वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जिस प्रकार से आप देख पा रहे हैं चैप्टर्स का हेडिंग है रेशे से वस्त्र तक। तो फ्रेंड्स चलिए सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि आखिर इस चैप्टर्स पे हमें कौन सी बातें बताई गई हैं। तो फ्रेंड्स इस चैप्टर्स में आपको रेशे से वस्त्र तक के पूरी प्रक्रम को आपको बताया गया है कि कैसे हमें प्राकृतिक रेशे मिलते हैं। साथ में आपको बताया गया है कि भेड़ का पालन के बारे में, और साथ में आपको रेशम के कीटों के पालन के बारे में भी बताया गया है। तो फ्रेंड्स चलिए सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि आखिर रेशे से वस्त्र तक में आखिर रेशे शब्द का आखिर क्या मतलब होता है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं रेशे। तो फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं तंतुओं की सबसे पतली जो लड़ी होती है ना, उसे हम रेशे कहते हैं। तंतु यानी तागे धागे की सबसे पतली जो लड़ियां होती है वो होती है रेशे। उनसे वस्त्र तक कैसे हम लोग पहुंच पाते हैं इसके बारे में आपने लास्ट के क्लासेस में भी जाने थे। और वस्त्र आप सभी जानते हैं हमारे तन बदन को ढकने के लिए जो कपड़े होते हैं साधारण भाषा में उन्हें हम वस्त्र कह रहे हैं, जैसे शर्ट, पैंट, टाई जो भी हम पहन रहे हैं। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कि आखिर ये रेशे कितने प्रकार के होते हैं। तो फ्रेंड्स आपने लास्ट के क्लासेस में भी पढ़े थे कि रेशे जो रेशे होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक और कृत्रिम। ठीक है ना। प्राकृतिक रेशे वे रेशे हैं जो हमें जंतुओं से, जो हमें पौधों से मिलती हैं, उन्हें हम प्राकृतिक रेशे कहते हैं। और वे रेशे कृत्रिम हैं जो हमें हम प्रयोगशाला में बनाते हैं, ठीक है ना, जिसे मनुष्य बनाता है प्रयोगशालाओं में, यानी रासायनिक प्रक्रियाओं के द्वारा जिसे बनाते हैं जिस रेशों को। तो उसमें नायलॉन का नाम आता है, आप सभी जानते हैं, नायलॉन है, रेयॉन है, ये सभी जो है वो कृत्रिम रेशे हैं। और प्राकृतिक रेशे में जूट है, ऊन है, इसके अलावा रेशम के जो तागे होते हैं वो होते हैं प्राकृतिक रेशे। तो फ्रेंड्स आज हम लोग प्राकृतिक रेशों के बारे में चर्चा करेंगे। उनमें से आप सबसे पहले आप देख पा रहे हैं हमारा जो पहला शब्द है जांतव रेशे। तो फ्रेंड्स जांतव रेशे से आप क्या समझते हैं, चलिए पहले जान लेते हैं। जंतुओं से प्राप्त होने वाले जो रेशे होते हैं उन्हें हमें हम जांतव रेशे कहते हैं। जैसे ऊंट से हम रेशे प्राप्त करते हैं, भेड़ों से हम रेशे प्राप्त करते हैं, बकरियों से हम रेशे प्राप्त करते हैं, साथ ही रेशम के कीटों से भी हम रेशे प्राप्त करते हैं। ये सभी जांतव रेशे हैं, याद रखना है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे कि आखिर कार्तिक ऊन का आखिर क्या मतलब है? जैसा आप सभी जानते हैं फ्रेंड्स, ऊन की सबसे अच्छी नस्ल जो होती है, सबसे अच्छा प्रकार जो होता है वो भेड़ों का होता है। भेड़ से ही हमें ऊन मिलती है। यह बात भी आपको जान लेनी है कि भेड़ के कई प्रकार होते हैं। कुछ भेड़ के जो त्वचाएं होती है ना, उनमें जो रोम होते हैं वो खुरदरे होते हैं और कुछ के बहुत कोमल होते हैं। ऐसे त्वचा, ऐसी त्वचा वाले भेड़ जिनके जो बाल होते हैं, त्वचा पर उठने वाले जो रेशे होते हैं उगने वाले, वो काफी तंतु रूपी मुलायम जो होते हैं, उन्हें हम लोग कार्तिक ऊन कहते हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी है। यानी तंतु रूपी बाल ऊन के लिए हम कार्तिक ऊन का इस्तेमाल करते हैं। यानी काफी अच्छा मुलायम रेशे वाला बाल होता है ये, ये ऊन का ये होता है, ठीक है ना, ये ऊन ही है, ये भेड़ों की होती है। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग जान लेंगे कि आखिर ऊन प्रदान करने वाले जंतुओं के नाम, वो आखिर कौन से जंतु हैं जो ऊन को प्रदान करते हैं। आप सभी जानते हैं भेड़ों से हमें ऊन मिलती है। इसके अलावा भी कई सारे जानवर हैं जिनसे हमें ऊन मिलती है। जैसा आप सभी जानते हैं, याक जो है, याक की जो ऊन है ना, वो तिब्बत और लद्दाख में काफी प्रचलित है। याक से हमें ऊन मिलती है। याक जो है, इस प्राणी को हम कहते हैं। आप देख पा रहे हैं पिक्चर्स में, इन्हें हम लोग याक कह रहे हैं। और ये तिब्बत और लद्दाख में इनसे ही, इनके रेशों से, इनके बालों से हमें ऊन मिलती है। साथ ही आपको यह बात भी जान लेनी है कि कश्मीर में कई ऐसे नस्ल की बकरियां होती हैं जिनसे हमें ऊन मिलती है, उनके रेशों से बेहतरीन सालें बनाई जाती हैं। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, अंगोरा बकरी, ठीक है ना, आप देख पा रहे हैं विभिन्न प्रकार की कश्मीरी बकरी है, उनके जो बाल होते हैं काफी मुलायम होते हैं, उनसे बेहतरीन शालें बनाई जाती है। जैसा मैंने आपको बताया, उन्हें पश्मीना शाल भी हम कहते हैं। आप देख पा रहे हैं पिक्चर्स में भी ये कश्मीरी बकरियां हैं। इसके साथ आप ये बात भी जान लेना फ्रेंड्स कि आखिर दक्षिण अमेरिका में पाए जाने वाले लामा और अल्पेका से भी हमें ऊन प्राप्त होती है। ये है लामा और अल्पेका के पिक्चर्स, ये दक्षिण अमेरिका में पाए जाते हैं। उनसे, ठीक है ना, वहां पर उनसे जो है ऊन मिलती है, उनसे ऊन को निकाला जाता है, उनके रेशे भी काफी मुलायम होते हैं। यह बात भी आपको जान लेनी है। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग जान लेंगे भेड़ पालन और प्रजनन के बारे में कि आप सभी जानते हैं कि भेड़ों को पाला जाता है ऊन की प्राप्ति के लिए। जब भी उनके शरीर से जो ऊन निकाले जाते हैं ना फ्रेंड्स, इनसे उन्हें चोट नहीं लगती है। यह बात भी आपको जान लेनी है, क्योंकि वहां पर जो कोशिकाएं जो होती है शरीर के, वो मृत कोशिकाएं होती है। जिस तरह हम अपने बाल और नाखून जब हमें हम काटते हैं तो क्या हमें दर्द होता है? इसका उत्तर होगा नहीं। उसी तरह जो भेड़ों से भी अगर किसी अन्य पशुओं से भी अगर उनके बाल निकाले जाते हैं तो उन्हें दर्द फीलिंग नहीं होता है। यह बात भी आपको जान लेनी है। तो हम भेड़ पालते हैं क्यों? क्योंकि हमें भेड़ों से ऊन की प्राप्ति होती है। तो चलिए अब जान लेते हैं कि भेड़ का पालन में आखिर होता क्या है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर विभिन्न प्रकार के भेड़ों का जो पालन है वो ज्यादातर पहाड़ी अंचल में होता है। वो क्या खाते हैं? वो साधारण रूप से ये जो भेड़ होते हैं ना, ये शाकाहारी होते हैं, ये साग पत्तियां खाकर ही जीवित होती हैं। इसके साथ ही आपको यह बात भी जान लेनी है कि जो भेड़ है ना, वो उनके प्रजनन के लिए एक विशेष व्यवस्था की जाती है, जहां पर एक जनक की एक अच्छी एक जनक होते हैं और भेड़ की एक अच्छी फसल होती है, एक अच्छी नस्ल होती है, जिनसे क्या होता है, उनके वंश की विस्तार किए जाते हैं। एक भेड़ से कई सारे बच्चे भी निकलते हैं। यह बात भी आपको जान लेनी है, क्योंकि भेड़ से हमें ऊन प्राप्त होता है, इसलिए उनके वंश में विस्तार किया जाता है। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग जान लेंगे भेड़ों से ऊन प्राप्त करने का जो चरण होता है, जो प्रक्रिया होती है, उनके बारे में। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, जो पहला चरण है उससे हम कहते हैं ऊन की कटाई। ये ऊन की कटाई क्या होता है? तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी जानते हैं, भेड़ के बालों को त्वचा की पतली परत के साथ शरीर से अलग कर लिया जाता है, उतार लिया जाता है। यह प्रक्रिया ही ऊन की कटाई कहलाती है। जैसा मैंने आपको कुछ देर पहले बताया, इस प्रक्रिया को करते वक्त भेड़ों को या फिर किसी अन्य जानवरों को दर्द नहीं होता है, ठीक है ना। और इस काम को किया जाता है मशीनों के द्वारा भी और मानव के भी सहायता से यह किया जाता है। नेक्स्ट जो चरण है, जो अगला चरण है, उसमें कटे हुए बालों की सफाई होती है, जैसा आप सभी पिक्चर्स में भी देख पा रहे हैं, ठीक है ना। इन्हें हम लोग अभिमार्जन की प्रक्रिया कहते हैं। त्वचा के सहित उतारे गए जो बाल होते हैं ना, उन्हें टंकियों में डालकर अच्छे से साफ किया जाता है। यह मशीन की प्रक्रिया द्वारा भी संपन्न होता है और मनुष्यों भी ये टंकियों में करते हैं, ठीक है ना। इस प्रक्रिया को अभिमार्जन कहते हैं, जहां पर त्वचा में त्वचा के साथ उतारे गए जो बाल हैं उसमें जो धूल गंदगी होती है ना, उसे साफ किया जाता है। ये चरण दो है, ठीक है ना। चरण तीन में भी क्या किया जाता है, छंटाई की जाती है। छंटाई कहने का मतलब कि बहुत ऐसे भेड़ हैं, जैसा मैंने कहा, उनके बहुत ऐसे रोए होम होते हैं, बाल होते हैं जो काफी घने होते हैं, जो पतले होते हैं, जो छोटे होते हैं, ठीक है ना, कुछ लंबे होते हैं, उनकी छटाई होती है, ठीक है ना। रोएदार बालों को अलग किया जाता है, छोटे वालों को अलग कर दिया जाता है, गठन वाले बालों को अलग कर दिया जाता है। यह बात भी आपको जान लेनी है। अगले चरण में क्या होता है, यानी चरण चार में क्या होता है, देन आपको यह समझना है कि बर एक प्रकार के भी बाल होते हैं, ठीक है ना, एक रेशे होते हैं जिन्हें छांट लिया जाता है, यानी अलग-अलग चरण में बाल को सुखाया जाता है। पहले क्या होता है, पहले बाल को अलग कर लिया जाता है उनके शरीर से, देन उनको अभिमार्जन किया जाता है, धोए जाते हैं। फिर क्या होता है, उनकी एक छटाई की जाती है, कौन से लंबे हैं बाल, कौन से छोटे हैं, घने हैं, ठीक है ना। देन अगले चरण में बर को अलग किए जाते हैं। बर कौन सा हिस्सा है, जैसा मैंने आपको बताया कि बहुत ऐसे बाल होते हैं जो छोटे होते हैं, कोमल होते हैं, फूले हुए होते हैं, उन्हें हम बर कहलाते हैं, ठीक है ना। ये बर वही हिस्सा होते हैं जो हमारे स्वेटर में एकत्र हो जाते हैं, यह बात भी आपको जान लेनी है, ठीक है ना। उन्हें अलग कर लिया जाता है ताकि ऐसी जो बर हैं वो बुनने के बाद स्वेटर में फिर से नहीं आ पाए, ठीक है ना। यह बात भी आपको जान लेनी है, इसीलिए उन्हें अलग कर लिया जाता है। अगले चरण में होता क्या है, इनकी रंगाई होती है, याद रखना है, ठीक है ना। उनके उन रेशों से उन रेशों की रंगाई होती है। क्यों रंगाई होती है? जनरली इसलिए रंगाई होती है क्योंकि सामान्यतः जो ऊन होती है वो काली और सफेद अथवा भूसर होती है, काली और सफेद या फिर भूसर रंग की होती है, भूरी रंग की होती है, ठीक है ना। इसलिए रंग किया जाता है ताकि अलग-अलग रंग आ पाए, नीला, हल, लाल, हरा, ये कलर हो पाए, ठीक है ना, ताकि अच्छा लगे रेशे देखने के लिए और लोग जो है वो बाजार में जब ये बिके तो काफी आकर्षित लगे, ठीक है ना। इसीलिए रंगाई का जो चरण है वो चरण 5 में रंगाई होती है। अगले चरण में रंगाई के बाद वाला जो चरण है उसमें क्या होता है, रेशों को अब अलग किया जाता है, रेशों को पतले पतले करके उन्हें अलग कर लिया जाता है, जैसा रीलिंग कहते हैं। इस चरण को हम लोग रीलिंग कहते हैं, ठीक है ना। इसमें रेशों को सीधा कर लिया जाता है, उन्हें सुलझाया जाता है और लपेट कर तागा बनाया जाता है। यह बात भी आपको जान लेनी है, ठीक है ना। जो चरण रीलिंग प्रोसेस के नाम से काफी प्रसिद्ध है। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी जानते हैं, रेशे से तागे बनने के बाद वो विभिन्न प्रकार के मशीनों में भेजे जाते हैं ताकि उनकी कताई हो पाए, उनकी बुनाई हो पाए। यह बात भी आपको जान लेनी है, और उनसे वस्त्र बन पाए या फिर स्वेटर बन पाए, ठीक है ना। रेशे से ही बनते हैं तागे और उन्हीं तागों से बनते हैं वस्त्र, ये बात भी आपको जान लेनी है। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कि आखिर रेशम के बारे में आप देख पा रहे हैं रेशम कीट के पालन से संबंधित कुछ बातों का। तो फ्रेंड्स, रेशम कीट का जो पालन होता है उससे आप क्या समझते हो? तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी जानते हो कि जांतव रेशे, जैसा मैंने आपको वीडियोस के स्टार्टिंग में भी बताया, ऐसे रेशे जो हमें जंतुओं से मिलते हैं जांतव रेशे कहलाते हैं। ये प्राकृतिक रेशे हैं, ठीक है ना, ये प्राकृतिक रूप से हमें मिल रहे हैं। तो उनमें से रेशम का कीट भी आता है। रेशम के कीड़े से भी हमें रेशम की धारियां, डोरियां और रेशम के कपड़े मिलते हैं, ठीक है ना। याद रखना है आपको, रेशम का कीड़ा काफी महत्वपूर्ण है।
ठीक है ना। रेशम के कीट का पालन क्यों किया जाता है? क्योंकि रेशम के कीटों से ही रेशम के फाइबर हमें मिलते हैं और उन्हीं फाइबर से हम बनाते हैं रेशम के कपड़े, जो काफी दामी होते हैं, अधिक मूल्यवान होता है। तो फ्रेंड्स, जिस तरह आप जानते हैं रेशम के कीटों का पालन सेरीकल्चर कहलाता है, उसी तरह मधुमक्खी का पालन भी एपीकल्चर कहलाता है और मछलियों का पालन पिसिकल्चर कहलाता है। और फूल का जब कल्टीवेशन कोई करता है, फूल का कोई पालन करता है, उनकी खेती करती है, तो उन्हें हम फ्लोरिकल्चर के नाम से जानते हैं। तो यहां पर हमें जानना है सेरीकल्चर के बारे में, यानी रेशम कीट के पालन से संबंधित जो विज्ञान है उन्हें हम सेरीकल्चर के नाम से जानते हैं। तो फ्रेंड्स, यह बात भी आपको जान लेनी है कि जो रेशम है उनके कीड़े विभिन्न प्रकार के होते हैं, इसलिए रेशम के जो वस्त्र होते हैं वो भी उनके अलग-अलग नाम हैं, जैसे कोशा रेशम, जैसे मूंगा रेशम। ये क्यों है नाम? क्योंकि ये जो कीड़े होते हैं जो इन्हें तैयार करते हैं इन रेशों को, वो अलग-अलग तरह के होते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए अब हम लोग जान लेंगे रेशम कीट के जीवन चक्र के बारे में। जैसा आप सभी जानते हैं, रेशम का जो कीट होता है ना, उनसे ही हमें मिलता है रेशम के धागे। याद रखना है आपको। मादा रेशम कीट अंडे देती है जिनसे निकलते हैं लार्वा, और लार्वा जिन्हें हम आगे कैटरपिलर या फिर रेशम का कीट कह रहे हैं। याद रखना है आपको फ्रेंड्स बातों को। मादा रेशम कीट जो है वो अंडे देती है, वे उन अंडों से निकलते हैं लार्वे, ठीक है ना, और वे लार्वे थोड़े बड़े होकर कैटरपिलर और या फिर रेशम कीट कहलाते हैं। तो कैटरपिलर और रेशम जो कीट होते हैं ना, ये पत्तियों को खाते हैं, ठीक है ना, पत्तियों को खाकर ये अपना भरण पोषण करते हैं, ये बड़े होते हैं। याद रखना है आपको। नेक्स्ट है, इसके जीवन चक्र में जो अगली अवस्था होती है वो होती है प्यूपा की, ठीक है ना। प्यूपा वह अवस्था है जब वह ठीक रूप से वयस्क रूप होने से पहले की जो अवस्था होती है इसके, वह प्यूपा कहलाती है या फिर कोशित कहलाता है। याद रखना है आपको। इसके भी जीवन के कई सारे चक्र हैं, यानी मादा रेशम के कीटों का अंडा देना, उनसे then larva निकलना, फिर कैटरपिलर होना, देन उनसे प्यूपा में बदलना। प्यूपा वह स्टेजेस है, वह चरण है जहां पर रेशम के कीड़े वयस्क होने से ठीक पहले का जो अवस्था है वह प्यूपा कहलाती है या फिर कोशित कहलाती है। याद रखना है। इस अवस्था में वह अपने को काफी इस ऐसा फीलिंग करते हैं, ऐसा अनुभव होते हैं कि उनकी जो जान है काफी खतरे में है, ठीक है ना। वो खुद को काफी अलग महसूस करने लगते हैं, ठीक है। इसलिए वह अपने चारों तरफ, अपने ओर खुद को ढकने के लिए, अपने दुश्मनों से बचने के लिए वह एक जाल को बुनती है, ठीक है। वह जाल प्रोटीन का बना होता होता है और वह अंग्रेजी के आठ अक्षर का होता है, ठीक है ना, याद रखना है। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी जानते हैं, ये जो प्रोटीन जैसी संरचनाएं होती हैं ये सूख कर ही रेशम के रेशे बनते हैं, ये काफी मजबूत होती है और ये कैटरपिलर उनके ही अंदर खुद को काफी सुरक्षित महसूस भी करती है, जैसा आप सभी पिक्चर्स में भी देख पा रहे हैं। ये सहतूत के पत्ती पर अंडे हैं, ये रेशम के कीट है और ये होता है कोकून, याद रखना है। जिस वह कोकून क्या है फ्रेंड्स, तो कोकून वह संरचनाएं हैं जिस संरचना के अंदर कैटरपिलर खुद को सुरक्षित करती है, जिसकी संरचनाएं जो है में वह प्रोटीन को स्रावित करती है, जो अंग्रेजी के एट अक्षर जैसी वह बुनती जाती है और उसी कोकून के अंदर विकसित होती है ये कीट। इसीलिए ये जैसी संरचना कोकून और कोकून के अंदर विकसित होने वाला, यही कोकून के अंदर ये विकसित हो रहे हैं ये कीड़े, आप देख पा रहे हैं, ठीक है ना। ये धीरे धीरे एडल्ट स्टेज में आ जाते हैं, अपने प्राप्त वयस्क को ये प्राप्त करते हैं उस कोकून के अंदर, और उन्हीं कोकून के सूखने से उन्हीं रेशों को धीरे धीरे जब अलग किया जाता है तो वो पूरी तरह के एक लंबे सूते, एक लंबे रेशे निकलते हैं। याद रखना है, हमें उसी वक्त इसे निकाल देना है अगर ये कीड़े उनसे उस कोकून से अगर काट कर, कोकून को काट कर अगर बाहर निकलते हैं तो वह कोकून फिर किसी काम का नहीं होता है, क्योंकि वह कोकून जो है वो नष्ट हो जाता है, क्योंकि वो कटे-कटे होते हैं उनके रेशे, ठीक है ना, वो धागे टूट जाने वाले होते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कि आखिर सहतूत रेशम कीट क्या होते हैं। सबसे साधारण, सबसे सामान्य रेशम कीट जो होते हैं वो सहतूत रेशम कीट होती है। सहतूत रेशम कीट इसलिए इसका नाम है क्योंकि ऐसे जो रेशम के कीड़े हैं होते हैं ना, उन्हें सहतूत की पत्तियों को खाकर वो जिंदा होते हैं। याद रखना है आपको, क्योंकि रेशम के कई प्रकार होते हैं, कई प्रकार के इनके कीड़े होते हैं, जैसा मैंने आपको वीडियोस में भी बताया कुछ देर पहले, ठीक है ना। बहुत ऐसे रेशम के कीड़े हैं जो सहतूत की पत्तियों को खाकर जिंदा होते हैं, वहीं पर अपना जीवन चक्र पूरा करते हैं। तो ऐसे कीड़े से मिलने वाले जो रेशे होते हैं सहतूत वाले रेशम कीट कहलाते हैं, याद रखना है आपको। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है और जान लेना है कि आखिर रेशम कीट के पालन से संबंधित कुछ बातें। जैसे आप सभी जानते हैं कि रेशम कीट का पालन जो है वो अभी काफी विकसित है और ये भारत का सबसे पुराना व्यवसाय है, बिजनेस है। काफी दिनों से भारत में रेशम के कीटों का पालन हो रहा है, जहां पर मादा रेशम कीट एक साथ कई सारे अंडे देते हैं, सैकड़ों अंडे देते हैं, ठीक है ना। उन्हें फिर अलग किया जाता है, उन्हें फिर अच्छे से रखा जाता है सहतूत की पत्तियों पर, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, ताकि ये धीरे-धीरे बड़े होकर, ठीक है ना, कैटरपिलर की अवस्था में आकर ये सहतूत की पत्तियों को खाते रहें, ठीक है ना। और एक समय ऐसा आता है कि वो खुद से कोकून का निर्माण करने लगते हैं, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं पिक्चर्स में भी। ये इनके पूरे जीवन की संरचनाएं हैं, जीवन का पूरा प्रक्रम है जो आपको बताया गया है। एक समय 25 से 30 दिन के बाद एक ऐसा समय आता है कि कैटरपिलर जो है सहतूत की पत्तियों को खाना बंद कर देते हैं। याद रखना है आपको, ठीक है ना। सहतूत की पत्तियों को जैसे ये खाना बंद कर देते हैं, उसके बाद जो है ये कोकून का निर्माण करते हैं। याद रखना है आपको, ऐसे अवस्था के लिए उन्हें बांस में, बांस के बने छोटे-छोटे कक्षों में, वर्गों में रखा जाता है, जहां पर ये अपने हिसाब से, अपने शरीर के हिसाब से, उनके आकार के हिसाब से कोकून का निर्माण करते हैं। उसी तरह से प्रोटीन को निकालकर, जैसा मैंने आपको कुछ देर पहले बताया, ठीक है ना। और उसी कोकून के अंदर विकसित होता है प्यूपा। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे कि आखिर रेशम की रीलिंग शब्द से आखिर आप क्या समझते हो, जैसा आप सभी देख पा रहे हो। तो फ्रेंड्स, कोकून से रेशे निकालने का जो पद्धति है, ठीक है ना, उनसे जो धागे बनाने की जो प्रक्रिया है, पद्धति होती है, उन्हें ही हम रेशम की रीलिंग कहते हैं। याद रखना है आपको, एक साथ कोकून के काफी बड़ी ढेरी को लिया जाता है, ठीक है ना, उस पर उन्हें धूप में सुखाया जाता है, पानी में उबाला जाता है, भाप में रखा जाता है, ठीक है ना। इस प्रकार से उनके जो प्रोटीन वाले जो फाइबर जो सूख जाते हैं वो अलग हो जाते हैं और उन्हें आसानी से रेशे उनसे आप निकाल सकते हैं। इस पूरी प्रक्रिया को ही रेशम की रीलिंग कहते हैं हम। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग इस वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे इस चैप्टर से जुड़े क्वेश्चंस और आंसर्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, चलिए देख ले रहे हैं कि आखिर प्रश्न नंबर वन में हमसे क्या पूछे गए हैं। जैसा आप सभी देख पा रहे हो, प्रश्न नंबर वन, संभवतः आपने नर्सरी कक्षा में निम्नलिखित पंक्तियां पढ़ी होंगी, ठीक है ना। वो पंक्तियां क्या है, चलिए देख ले रहे हैं। नंबर क में दिया गया है, Baa a black sheep, have you any wool, Mary had a little lamb whose fleece was white as snow, ठीक है ना। ये आपकी दो पंक्तियां हैं जो आपको बताई जा रही हैं, ठीक है ना, और आपको कहा जा रहा है कि नर्सरी कक्षा में आपने जरूर पढ़े होंगे, ठीक है ना। अब आपको दो सवाल के उत्तर बताने हैं, ठीक है ना। तो पहला सवाल है उनमें से, ब्लैक शीप काली भेड़ के किन भागों से ऊन होती है, किन भागों में ऊन होती है? नंबर को, number first and number second में आपसे पूछा जा रहा है मेमने that means lamb के सफेद रोमों का क्या तात्पर्य है। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं इस प्रश्न का उत्तर हमें किस तरह से देनी है। तो सबसे पहले जो सवाल था वो है कि ब्लैक शीप यानी काली भेड़ के किन भागों में ऊन होती है। तो आपको लिखना है इस प्रश्न के उत्तर में, भेड़ों की त्वचा के साथ उगने वाले महीन और मुलायम बालों में ऊन होता है। ये आपको पहले लिखना है, ठीक है ना फ्रेंड्स। आप देख पा रहे हैं आंसर शीट्स में भी। नेक्स्ट आपको लिखना है कि आखिर आ, मेमने के सफेद रोमों का मतलब क्या है, ठीक है ना। ये आपको पूछा गया था, लिखना है मेमने के सफेद रोमों का मतलब या तात्पर्य भेड़ के बच्चे के ऊन का रंग सफेद है। भेड़ और बकरियों का प्राकृतिक ऊन काला, भूरा या सफेद होता है। यह बात भी आपको लिखनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि आखिर प्रश्न नंबर टू में हमसे क्या पूछे गए हैं। प्रश्न नंबर टू आप देख पा रहे हैं, रेशम कीट और कैटरपिलर और ब में लार्वा है, ठीक है ना। सही विकल्प चुनिए। आपको कुछ ऑप्शंस दिए जा रहे हैं, कुछ विकल्प आपको दिए जा रहे हैं, वो विकल्प कौन सा सही है वो आपको पता नहीं है, ठीक है ना। उनमें से एक विकल्प है नंबर क में है केवल अ, ठीक है ना। नंबर ख में है केवल ब यानी लार्वा, और नंबर ग में है अ और ब दोनों ही, ठीक है ना। और नंबर घ में है कि न ही अ और न ही ब, यानी रेशम का जो कीट है, समझना है आपको फ्रेंड्स, रेशम का जो कीट है वो क्या कैटरपिलर है या वो लार्वा है, इनमें से कौन सा विकल्प सही है वो आपको बताना है कि क वाला सही है या फिर अ वाला सही है या फिर ब वाला, या फिर दोनों ही गलत है या फिर दोनों ही सही है, ठीक है ना। तो आपका उत्तर होगा ए और बी, मतलब अ और ब दोनों ही सही है, क्योंकि रेशम का कीट कैटरपिलर भी हम कैटरपिलर को भी हम रेशम का कीट कहते हैं और लार्वा भी रेशम कीट ही होता है। ये बात भी आपको समझ लेनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। तो आपको लिखोगे आप नंबर ग, अ और ब। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे प्रश्न नंबर थ्री में हमसे क्या पूछे गए हैं। प्रश्न नंबर थ्री आप देख पा रहे हैं, निम्नलिखित में से किससे ऊन प्राप्त नहीं होती है, किससे ऊन प्राप्त नहीं होती है वो आपसे पूछे जा रहे हैं। नंबर क याक से, नंबर ख ऊंट से, नंबर ग बकरी से, नंबर घ घने बालों वाला कुत्ता से नहीं प्राप्त होता है। तो ऊंट हमसे हमें जिससे नहीं मिलता है वह है घने बालों वाला कुत्ता। बाकी जो तीन बचे हैं यानी याक से भी मिलती है हमें, ऊंट से भी मिलती है और बकरी से भी मिलती है हमें ऊन, ठीक है ना। और घने बालों वाला कुत्ता से नहीं मिलती है। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देख ले रहे हैं प्रश्न नंबर फोर में हमसे क्या पूछे गए हैं। प्रश्न नंबर फोर, निम्नलिखित शब्दों का क्या अर्थ है ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है ना। कुछ शब्द आपको दिए जा रहे हैं, उनके अर्थ आपको बताने हैं। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं वो शब्द आखिर क्या है। वो शब्द है नंबर वन पालन, नंबर टू ऊन कटाई, नंबर थ्री रेशम कीट पालन। ये आपको तीन शब्द है, इनके बारे में आपको बताना है कि आखिर इन शब्दों से आप क्या समझ रहे हो, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं इस सवाल का उत्तर हमें किस तरह से देनी है। आप देख पा रहे हैं नंबर फोर के उत्तर में हमें किस तरह से लिखना है। आपको सबसे पहले हेडिंग देनी है पालन के लिए और देन आपको लिखना है पालन का अर्थ पशुधन जैसे गाय, भैंस, बकरी आदि को पैसा कमाने के लिए रखना और उसकी देखभाल करना। याद रखना है आपको, पालन का क्या अर्थ होता है। पालन का अर्थ पशुधन को पैसा कमाने के लिए रखना और उसकी देखभाल करना ही पालन कहलाती है। इन जानवरों को खिलाया जाता है, इन्हें आश्रय प्रदान किया जाता है और बेहतर उपज जैसे दूध, मांस, ऊन आदि के लिए इन्हें पाला जाता है। यह बात भी आपको लिखनी है, ठीक है ना फ्रेंड्स। उदाहरण के लिए भेड़ को मुख्य रूप से ऊन के लिए पाला जाता है। आप सभी जानते हैं कि भेड़ को ऊन के लिए पाला जाता है, ठीक है ना। देन आपको क्या लिखना है कि वे मुख्य रूप से कम वर्षा वाले क्षेत्र में पाले जाते हैं। भेड़ें घास और पत्तियां खाती हैं, ये बात भी आपको लिखनी है फ्रेंड्स। देन आपको लिखना है कि उन्हें दालों, दाल जैसे मक्का, ज्वार और खनिजों के मिश्रण भी खिलाए जाते हैं ताकि उनका पोषण भी हो पाए, ठीक है ना। सर्दियों में उन्हें उन्हें घर के अंदर रखा जाता है और सूखे चारे, पत्तियां और अनाज पर पाला जाता है, उन्हें अनाज खिलाई जाती है। यह बात भी आपको याद रखनी है और अच्छे से आपको मेंशन करना है अपने उत्तर के शीट्स में, ठीक है ना। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे कि आखिर ऊन कटाई का क्या मतलब है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं हम लोग आगे बढ़ गए हैं और ऊन कटाई के बारे में हमें जानना है। तो फ्रेंड्स ऊन कटाई का मतलब एक बार जब एक भेड़ बालों की एक मोटी परत विकसित कर लेती है, याद रखना है, एक बार जब एक भेड़ बालों की एक मोटी परत विकसित करने कर लेती है अपने शरीर पर, इन बालों को ऊन प्राप्त करने के लिए काटा जाता है, ठीक है ना। याद रखना है आपको, भेड़ों की त्वचा से ऊन को अलग करना ऊन की कटाई कहलाता है। बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स, समझना है आपको कि जब एक बार भेड़ जो है वो मैच्योर हो जाती है, वो उस समय को प्राप्त कर लेती है जब उनके जो बाल होते हैं वो घने हो जाते हैं, मोटे हो जाते हैं, ठीक है ना, अधिक विकसित हो जाते हैं, तो उन्हें काट लिया जाता है ऊन की प्राप्ति के लिए। तो भेड़ों की त्वचा से ऊन को अलग करने का जो प्रोसेस है, जो पद्धति है, जो काम है, उन्हें हम ऊन की कटाई के नाम से जानते हैं। यह कार्य कई मशीनों द्वारा पूरा किया जाता है। ये बात भी आपको याद रखनी है कि ये वाला जो प्रोसेस है, ये पद्धति है, हाथों से भी बहुत बार होते हैं और काफी बार ये मशीनों के द्वारा भी संभव होते हैं। नेक्स्ट हमें जानना है कि आखिर रेशम कीट पालन शब्द का आखिर क्या मतलब है। रेशम कीट पालन, ध्यान देना है आपको। आपको लिखना है कि रेशम के उत्पादन के लिए रेशम के कीड़ों का प्रजनन, रेशम के कीड़ों के प्रजनन और प्रबंधन को रेशम कीट पालन के रूप में जानते हैं हम लोग। याद रखना है, रेशम कीट पालन वह तरीका है जहां पर रेशम के कीड़ों को पाला जाता है, ठीक है ना। याद रखना है, उन्हें अच्छे से देखभाल की जाती है। यह है रेशम कीट पालन। विभिन्न प्रकार के रेशम, जैसे सहतूत एक रेशम का टाइप है, उस देन आप बोल सकोगे, बोल सकोगे कि तसर रेशम आदि, ये विभिन्न विभिन्न प्रकार के रेशम कीड़े प्राप्त किए जाते हैं। याद रखना, विभिन्न प्रकार के जो रेशम के जो कीड़े होते हैं वो विभिन्न प्रकार के होते हैं, ठीक है ना। विभिन्न प्रकार के रेशम के कीड़े होने के कारण वो विभिन्न प्रकार के जो तंतुए हैं वो उत्पन्न करती है, ठीक है ना। और उनसे ही अलग-अलग प्रकार के रेशम का निर्माण होता है, अलग-अलग नाम है, जैसे तसर रेशम, जैसे सहतूत रेशम। याद रखना है आपको। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे कि प्रश्न नंबर फाइव में हमसे क्या पूछे गए हैं। प्रश्न नंबर फाइव आप देख पा रहे हैं, उनके संसाधन के विभिन्न चरणों के क्रम में कुछ चरण नीचे दिए गए हैं, शेष चरण को उन्हीं सही क्रम में आपको लिखना है। जैसा आपने इस पूरे चैप्टर्स में पढ़ा कि उनके जो संसाधन में विभिन्न चरणों का जो नाम आपने पढ़ा कि फर्स्ट स्टेज में ये है, पहला चरण ये है, दूसरा चरण ये है, उसमें आपको कुछ चरण दिए जा रहे हैं, कुछ को आपको भरना है, ठीक है ना। तो उनमें से चरण जो दिए गए हैं वह है ऊन कटाई, दूसरा वाला डैश है, ब्लैंक है, ठीक है ना, रिक्त स्थान है। तीसरा में दिया गया छटाई, चौथे वाला ब्लैंक है, देन अगले वाला भी डैश और डैश, यानी आपको कुल चार ब्लैंक दिए गए हैं और दो ऑप्शन आपको दिए जा रहे हैं, दो आपको दिए गए हैं और बाकी चारों को आपको भरना है, ठीक है ना। तो आपका आंसर क्या होगा, पहले आप जानते ही हो ऊन कटाई का काम होता है, दूसरे में अभिमार्जन का काम होता है, देन छटाई होती है, देन बर की छटाई होती है, देन रंगाई होती है और रीलिंग का काम पूरा होता है। यह प्रोसेस है, इस प्रोसेस को ही आपको इस क्वेश्चंस के आंसर्स में आपको लिखना है, ठीक है ना। वो चरण आपको लिख देने हैं एक के बाद एक आने वाले, ठीक है ना, उल्टा पुल्टा करके नहीं लिखना है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे कि प्रश्न नंबर सिक्स में हमसे क्या पूछे गए हैं। आप देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर सिक्स, रेशम कीट के जीवन चक्र की उन दो अवस्थाओं के चित्र बनाइए जो प्रत्यक्ष रूप से रेशम के उत्पादन से संबंधित है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आपको रेशम कीट के जीवन चक्र तो आपने इस चैप्टर्स में पढ़ लिए होंगे और उनके दो अवस्थाओं का वर्णन करना है, बताना है, चित्र बनाकर आपको बताना है कि जो डायरेक्ट रूप से, प्रत्यक्ष रूप से रेशम के उत्पादन से संबंधित है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, आपको चित्र जो है वो हमने बना दिया आपके लिए। सहतूत की पत्ती पर अंडे, ठीक है ना, ये पहला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप देख पा रहे हैं। और दूसरा वाला जो है वह कोकुन में विकासशील कीट, ये दोनों, क्योंकि सहतूत की पत्तियों पर ही उनके उनको पत्तों को खाकर वो बड़े होते हैं और then वो प्यूपा का कोकुन का निर्माण करते हैं और उसके अंदर विकासशील होते रहते हैं, विकसित होते रहते हैं, ठीक है ना। ये समझना है आपको बातों को। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम लोग देख ले रहे हैं कि आखिर प्रश्न नंबर सेवन में हमसे क्या पूछे गए हैं। आप सभी देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन से दो शब्द रेशम उत्पाद से संबंधित हैं, ठीक है ना। वो आपको कुछ शब्द दिए जा रहे हैं और आपको बताना है कि इनमें से कौन सा वो दो शब्द है जो रेशम के उत्पादन से संबंधित है। चलिए देख ले रहे हैं पहले वो शब्द आखिर क्या है। रेशम कीट पालन, पुष्प कृषि, सहतूत कृषि, मधुमक्खी पालन और वनवर्धन। ये आपको कुछ शब्द दिए जा रहे हैं और आपको इनमें से दो शब्द को चूज करना है, ठीक है ना। आपको कुछ संकेत भी दिए जा रहे हैं इस सवाल के अंतर्गत। जैसा पहला संकेत है, रेशम उत्पादन में सहतूत की पत्तियों की खेती और रेशम कीटों का पालना सम्मिलित है। आप सभी जानते हैं कि सहतूत की पत्तियों को खाकर ही ये बड़े होते हैं, इनके कीड़े, इनके कीट, ठीक है, और रेशम कीटों को पालना शामिल है। नेक्स्ट नंबर दूसरा है कि सहतूत का वैज्ञानिक नाम मोरस एल्बा है, ये आपको दिया जा रहा है, ध्यान देना है आपको। तो फ्रेंड्स जैसा आप सभी जानते हैं, रेशम कीट पालन और सहतूत की कृषि, ये दोनों ऐसे शब्द हैं जो रेशम उत्पादन से संबंधित है। आप सभी जानते हैं रेशम कीट पालन तो पहले ही बहुत ही आसान से आपको बताया जा रहा है कि एक शब्द ही है पूरा, रेशम कीट पालन, ये पूरा ही बताता है कि रेशम उत्पादन से संबंधित है। दूसरा है शहतूत की कृषि, शहतूत की पत्तियों को खाकर ही, जैसा मैंने आपको कुछ देर पहले बताया, शहतूत की पत्तियों को खाकर ही उनके कीड़े बड़े होते हैं, ठीक है ना। तो ये आपको लिखना है। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स और देख लेंगे कि प्रश्न नंबर एट में हमसे क्या पूछे जा रहे हैं। प्रश्न नंबर एट, कॉलम ए में दिए गए शब्दों का कॉलम बी में दिए गए वाक्यों से मिलान करना है आपको, ठीक है ना। तो कॉलम ए में क्या शब्द है चलिए देख ले रहे हैं, और कॉलम बी में क्या है चलिए पहले देख लेते हैं। नंबर क में है अभिमर्जन, नंबर ख शहतूत की पत्तियां, नंबर ग याक और नंबर घ है कोकुन, ये चार हैं। और वहीं दूसरी तरफ देखा जाए कॉलम बी में पांच आपको दिए गए हैं वाक्य, उनमें से पहला है रेशम फाइबर उत्पन्न करता है, ठीक है ना। नंबर दो है ऊन देने वाला जंतु, नंबर थ्री है रेशम कीट का भोजन। नंबर फोर है रीलिंग। नंबर फाइव है काटी गई ऊन की सफाई। तो अब इन्हें कैसे मिलान करना है, कैसे मैचिंग करनी है, वो हमें जान लेना है इस उत्तर में, ठीक है ना फ्रेंड्स। चलिए देख ले रहे हैं इस प्रश्न का उत्तर हमें कैसे लिखना है सजाकर, ठीक है। तो पहले नंबर कॉलम ए में चलेंगे, वहां पर जो शब्द है वो है अभिमर्जन। अभिमर्जन का क्या मतलब होता है? काटी गई उनकी सफाई का मतलब होता है अभिमर्जन। आप कॉलम बी से चूज करोगे। नेक्स्ट हमें जान लेना है शहतूत की पत्तियां तो रेशम कीट का भोजन, जैसा मैंने आपको कुछ देर पहले भी बताया और वीडियो में भी आपने जाना। नंबर नेक्स्ट है याक। याक के लिए आप लिखोगे ऊन देने वाला जंतु, और नंबर नेक्स्ट के लिए आप लिखोगे कोकून। कोकून के लिए आप लिखोगे कि रेशम फाइबर उत्पन्न करता है। ये कोकून ही है जिससे हमें रेशम का फाइबर मिलते हैं, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे कि प्रश्न नंबर नाइन में हमसे क्या पूछे गए हैं। प्रश्न नंबर नाइन आप देख पा रहे हैं, इस पाठ पर आधारित एक वर्ग पहेली दी गई है। रिक्त स्थानों को उन अक्षरों से भरने के लिए संकेतों का उपयोग करिए जो अक्षर को पूरा करते हैं। तो आपको कुछ संकेत दिए जा रहे हैं, कुछ आपको एक पहेली दी जा रही है वर्ग वाली, ठीक है ना, और आपको ऐसे पहेलियों को भरना है अक्षरों की सहायता से। तो सीधे में आपको कुछ दिए जा रहे हैं शब्द, आप देख पा रहे हैं, और सीधे का मतलब होता है ऐसा और ऊपर से नीचे, ठीक है ना। तो सीधा ऐसा और ऊपर से नीचे ऐसा, आप सभी देख पा रहे हैं। तो उनमें से जो शब्द है वो क्या है पहले देखिए। कार्तित ऊन को अच्छी तरह से धोने का प्रक्रम, ठीक है ना, ये नंबर दो में है। नंबर तीन में है एक प्रकार का जांतव रेशा। नंबर सिक्स में है लंबी धागे जैसी संरचना जिसे बुनकर वस्त्र बनाते हैं। अब जाएंगे हम लोग ऊपर से नीचे वाले की ओर, उसमें देख लेंगे नंबर वन में लिखा गया है इससे बुने वस्त्र शरीर को गर्म रखते हैं। नंबर फोर में है इनकी पत्तियों को रेशम कीट खाते हैं। नंबर फिफ्थ में है रेशम कीट के अंडे से निकलते हैं। तो आपको इस तरह से छह दिए जा रहे हैं, आप देख पा रहे हैं, सीधे में दो तीन छह और ऊपर से नीचे में एक चार और पांच। तो अब आपको किस तरह से भरनी है, जैसे सीधे में आपको लिखना है नंबर दो के लिए परिमार्जन, ठीक है ना, परिमार्जन वह शब्द आएगा सीधे के लिए। नंबर तीन में आएगा रेशम, ठीक है ना, याद रखना है आपको रेशम। नंबर सिक्स में आएंगे फाइबर, ठीक है ना। और नंबर ऊपर से नीचे में आएंगे, पहला में आएगा ऊन, दूसरे में, चौथे में आएंगे सहतूत और नेक्स्ट में आएगा कैटरपिलर, ठीक है ना। तो इस तरह से आपको मैंने बता दिए हैं आंसर शीट्स में भी, और आपको सिर्फ उस ब्लैंक्स को, ठीक है ना, जो वर्ग क्षेत्र में है उसे उसमें भर देना है, ठीक है ना, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, यह था आज का वीडियो। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट के वीडियोस में।